गुड माशले में बच्चेवा, मैं उपांसर और आज हम क्लाश 10 वर्ष च्वेक को एकसाज नंबर 5 पढ़ाएंगे इसमें एकसाज नंबर 5 है समानतर स्रेंडी तो सबसे पहले हम लोग समानतर स्रेंडी के परिफासा पढ़ेंगे तो समांतर स्रेड़ी क्या होता है पहले या जाएंगे ऐसी स्रेड़ी जिसमें प्रतेक पद का अपने पुर्व पद के साथ अंतर सर्वत्र समान होता है उसे समांतर स्रेड़ी करते हैं कानी का मतलब यह है इस स्रेड़ी का कहीं भी कोई भी पद ले लिजिए और उसके ठीक पाले वाले पत के साथ उसका अंतर निकाल लेजिए या स्रेडी में कहीं भी अंतर निकालेंगे तो सर्वत्र या अंतर समान होगा जब ऐसे सिती आएगी इस तरह का कहीं पर कोई स्रेडी मिलेगा तो उसको समानतर स्रेडी कहेंगे और इसमें स्रेडी के पर्थम पद को इस माले से लिखा जाएगा, लिखा जा रहा है और सारवंतर डी है, कानी का मतलब यह समांतर स्रेडी के पर्थम पद को A1 से, दूसरे को A2 से, तीसरे को A3 से, डैस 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 अन से लिखा जाता है, तो दूसरे पद में से पहले पद को यानि कि दूसरा पद निकालने के लिए पहले पद में सर्वांतर को जूना पड़ेगा तो देखां यादि कोई स्रड़ी है इसका सर्वांतर डी है और इसमें एवन पहले पद को इस वाले से निखा जा रहा है तो दूसरा पद कैसे निकलेगा पाले पद में दी को जोड़ेंगे और एवन के जापर ए लिखेंगे अब यहाद साइड में यह सब भी लिखा गया है यह उसकाड़ सरदल जाने अलए वहर है सब्सक्रण टीन हो इसके इसनिये की सब्सक्राओंगर केत कुझ देखां लूख कर पद अगसें वह सब्सक्राओं जोनों कि यानिके जिस नंबर का पद है उस में डी का गुडांग उससे1 ही है यानि कि दुसरा पतार अदिके कगे एक आगे, त्रिसरा पतार एक ढीडि़क का तो घट आएगा चाहुड़ाी ठीटी पर भात को धुटोड़ी業्रा वर यहां पर यह जिया के दिसाट पैसी पहला पता है ज deux ऐंगे रणात है है उप्यानेयर्ठ को घटाएंगे यह प्लस टूडी और इस टू को लिखा जासकता है 3-1 और यहां पर जो 3 है इसको लिखा जासकता है 4-1 इससे यह फायदा होगा जो था पद है तो दी के गुणांग निकलने के लिए 4-1 गटा है यह तीसरा पद है तो यहां पर दी के गुणांग 3-1 है दूसरा पद है तो दी के गुणांग 2-1 है पाला पद तो दी के गुणांग 1-1 है अब यहां पर हम दो क्या करेंगे यह नमा पढ़ मानली जे कोई हो यहाँ नमबर का पद हो तो D के गुडाइंट निकालने के लिका करेंगे A प्लस यहा नमाइनस 1 इंक्या करेंगे गल attracts A, अधाई यह भाद però गालिया प्लाजा फेलिए जाएक अवह मानली जितल retrou पर D तो यहिंगे बराबर देज़्ेश देज्ट आपने पुरूपद के सांतर माइनस एक पुरूपद इस तरह से घटाएंगे कोई सिर्णी दे गया रहेगी उसको माइनस सिर्णी पूरूप करना रहेगा तम भूस क्या करेंगे A3-A1 बराबर A2-A1 A2-A1 निकालेंगे और A3-A2 निकालेंगे दोनों बराबर हो जाएगा तका देंगे समांतर स्रडी है अनठा करेंगे समांतर स्रडी नहीं है अब इसके बाद आये था व्यापक पदी ऐसा पद जो किसी स्रडी को व्यक्त करता है और कि इस स्रेडी के सभी पदों को ब्यापक पद कहा जबता है अब यान पद वाली समामतर स्रेडी हो तो इसका ब्यापक पद A N प्लस, A N बराबर A प्लस N माइनस 1 टू डी होता है अब यहाँ पर यान बराबर एक रखेंगे तो पहला पद निकल जाएगा प्रते किलोमीटर के बाद टेक्सी का किरया जब्ते कंदर के वे million त्वेस्तवी पर 4 लेइस आएट गिमуш्य में वख भाणों को यह शुनанे कー's करें दिए हैं जूरेखे गिरी पपल्ण। किर्ड़र रुपयर हैं और जब दूसरा किली रुपय में तो आइट पकिली में रही कशाए फिर्सटव हैं म। शर्फ पाले किलोमेट्र का 50 रुप दूसरे किलोमेट्र का अच्क होते इस मेह उप्वार्ब एक्षårt हुआ है इसलिए रहान ए दूसरा को रहा है इसे दोर प्रलत ह वा सिदे रहा जितना समें हवाव लुन निकभा वा स प्रते नुः तो तो हम लोग माने हैं कि अग्याद में हावा की मातरा को कुछ माल दिया जाएगा जैसे एक स्वान मातरक मान रहे हैं स्वाति पायत की बाहर बाहर न कलें तो यसको कटाएंगे साहिए इन दो करें दो इसाने को कि लिष्ट किते नहीं कि अइसे नहीं करें यह इतना हवाद पहर निकला तो अब कि इस टिए बराबर 3x by 4 minus 3x by 16, अब क्या करा, गटा दें इसमें से, इसमें से इसको गटाएंगे, x by 16 ना जाएगा, अब एपी के लिए हुआ, जो समांतर प्रेंडी के कंडिशन होता, उसको लगाते हैं, इसको लगाते हैं, 3 minus 1 को बराबर एक महिए, अब सब कमान राक करके गटाएंगे, तो माइनस 3x by 16, और दूसरे साइज में आ रहा है, माइनस एक महिए, इसलिए इसको कट तर देंगे, कुपी सर्वांतर बराबर नहीं है, इसलिए इसमें दो पॉर्चन और बचा है, इसी तरह से आप लोग लगाएंगे, क्वेस्टिन नमबर टू करा है, दी हुई एपी के प प्रथम पद और सार्वांतर दिये गए है, इस प्रशन के काने का मतलब या है, यदि किसी समांतर स्रणी का प्रथम पद और सार्वांतर मालूम है, तो उस स्रणी के चार पदों को ज्याद कीजिए, तो पाला पद ए दिया हुआ है, और सार्वांतर डी दिया हुआ है, तो और A4 बराबर A plus 3D होता है, प्यारे बच्चों यह सब याद रखेंगे, तो बहुत अचानी से निकल जाएगा ने, तो फार्मूला यह उच करेंगे, तो स्वार बहुत लंबा हो जाएगा, अब इसके माज से, A बराबर 10 और D बराबर 10, तो A1 बराबर A बराबर 10, पाला पर 10 हो गया, दूसरा पर निकाना, A plus D होता है, 10 प्लस 10 बराबर 20, और A3, A plus 2 भी होता है, तो A के जाएपर 10 और 2 के जाएपर, तो रेखेंगे, आपर 2 इंटू 10 रणना चाहिए, कोई फरक नहीं है, 10 बुना 20, अब 20, 10, 30, और A4 बराबर A plus 3D, 10, दन 3 गुले 10, तो 30 हो जाएगा, 10 दन 30 बराबर 40, तो पहला पर, दूसरा पर, तिसरा पर, तूसरा पर, तूसरा पर, मालूम होगे, आप लोगे इसी तरस से, 2, 3, 4 लगाएँगे, 5 आप बता रहे है, A बराबर दिया है, माइनस 1.25 और B बराबर माइनस 0.25, तो A1 बराबर A बराबर माइनस 1.25 और A2 बराबर A plus D होता है, तो A कमान माइनस 1.25 और माइनस D कमान 0.25, इन दोनों को जोड़ेंगे, माइनस 1.25 हो जाएगा, इसके बास से, तो A3 बराबर A plus 2D होता है, तो A के जगाब पर माइनस 1.25 और 2 के जगाब पर 2 और 2 के जगाब पर माइनस 0.25, इसका इसमें बुड़ा करतेंगे, और इन दोनों को जोड़ेंगे, तो बुड़ा करतेंगे, तो माइनस 0.25 जोड़ेंगे, तो जोड़ेंगे, तो जोड़ें करें प्रतेक लिए पर्थम पद और सारवांतर गयाद किए पर्थम पद मतलब पहला पद यानि कि आपको इवन गयाद करना है और उनको सार्वांतर D निकालना हैं तो सारवांतर D बराबर होता है A2-A1 तो A1 निकालना यह एटू निकालना फिर D का माझ निकालना — जैसे पाला सवाल है उसी तरह से है इस तीन सवाल है तो साल अंब बतार है है sask Ass Nas a- customers — आपनों का प्रत रोग मार्थ होगा तो यहां से पर्थम पद A1 बराबर 3 हो जाएगा और A2 is equal to 1 हो जाएगा इस त्रेणी में देखेंगे जो पाले पड़ेगा पर्थम पद जो दूसरे नंबर पर पड़ेगा दूसरा पद जो तीसरे नंबर पर पड़ेगा बाद तीसरा पड़ेगा तो D बराबर A2 माइनस A1 तो A2 का माण है 1 और A1 का माण है 3 तो 1 में से 3 को माइनस कर देंगे तो माइनस 2 की बच जाएगा इसी तरह से इसमें सेज 3 परशन और हैं 3 परशन और हैं उन 3 को आप लोग लगाएगे कि एक काउने सने तो इसक तरहिसे टेन थाएगा गेध कीजिए और इसके छापती है यह सवी तरही को अग्यादश है जाएगा करने कि मैंसे 2 ऍदी कि अब समय किया जाएगा यह फोड़ाता करड़ी क्षाड़ी वाला है तो यह वन नवाबर ठील हो जायेगा आशना है यह वन बंडराबर टीन के तु स्लिखंत तो अब यह वके अंग्राबर babies Lu purple एटोबर इटो मायनस सेवन करदें तो यहां साय एका थ्री प्लस टू रुप टू मानस टीला सुन प्री प्लस रूप टू रुप टू और यहां से आए शाय गार्टिया थी प्लस प्लस फोर बराबर एक्साइज नंबर 5.2 पढ़ाएंगे तो इस एक्साइज में दो फार्मूले यूज होंगे एक फार्मूला हम लोग पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं और एक देखाएं या किसी समानतर स्रेडिक है या किसी प्रथम पद A, सारवांतर D और अंतिम पद इसमाल L है तो प्रायरंग से या नंवा पद N बरावर A प्लस N माइनस 1 इंटू D या हम लोग पिछले वीडियो में व्यापक पद के रुप में पढ़ हूं और इसी स्रेडिका यन अंत से या नंवा पद निकालना हो तब क्या होगा यल माइनस यन माइनस 1 इंटू D या फार्मूला होता है इन दोनों फार्मूलों की साहता से हम लोग एक्सराइज नंबर 5.2 को हल करेंगे तो आयो देखते हैं एक्सराइज नंबर 5.2 प्यारे बोड़ पर सारड़ी बनी हुई है और जहां पर कोई पद मिसिंग है उसके जवापर कोश्चन मार्क बना हुआ है तो पहले सवाल में पहला सवाल हम बता रहे हैं इसमें कह रहा है एक इकोल टू 7 है डी इकोल टू 3 है या इसको टू 8 है तो एन का मान निकालना है तो यह और यह सब प्लस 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 गुण और इए इसको टूण तो यह हमारा अंशर हो जाएगा प्यारी बच्चों तो चन्हें जितने भी बड़ बंब बड़्चों यह 18-25 में सब में फार्मूॉला लगेगा जिसका इसा मान मालूम रावा पूट कर दिए। और साब कर किजीए इस इसमान नीकल जाए दो की सिर्ण गित मरी निकल जाए गात में में चेल के आँसे बता रहे हैं प्यारी बच्शों बिच्वांट् को बराबर साथ और यहां से दी कमान निकाल करते हैं दी बराबर एक टू माइनस दस बराबर माइनस तेन अब ए सतासरी में से दस बतेगा तो सतास्तर बचेगा बड़े वले का चिन माइनस है इसलिए माइनस सतास्तर हो जाएगा क्वेस्चन नमबर टू इसने का सेकंड पूर्शन एक दम से इसी तरह से है तुवा आप लोगों का हमोर्थ है आप लोगी से लगाएंगे प्यारे बच्चों क्वेस्चन नमबर थ्री बोड पर लिखा गया है करा निम ने लिखी समांतर त्रिणियों में रिकता स्थानों की पदो को जाद कीजिए यहां पर जो बाक्स बने हैं उनके पदो को जाद करना है कि वालिवलेंगे च तो क्या क्या मालूम है ए वन बढ़ बरेंवाब़र दूर और हमको को मालूम है यहां पर निखेंगे तो तू को ट्रांपर तारेगे 26-2, सब्सक्राइब निकालना है तो बराबर होता है एक प्लस डी कमान तू और डी कमान तू में 12 जोड़ेंगे तो 14 हो जाएगा अब इसके बाद से दूसरा पॉर्शन इसी तरह से लगाएंगे दूसरे पॉर्शन में देखना पाहला पद और पिसरा पद मालूप तो मानिंग मा बाद कीप्रला जोड़े पसाओ यो पॉर्शन रखशन निकल जाएगा और दे घैथमान ौझ 5 हो जोड़ेंगे को किसरा पदूसरे संयुं द्यूसर flip थे कॉला थिजो जूड़े तो 59 मावालत करना है खिए 2 ईक पर फकीया करना है और 2 ईक्याद करना है तो शरी गंसेह आर यहां पर माइनस के नड़ा सुफेंड कर जाएगा तो दी कमान्ड निकालना है एक देक्वान निकालना है इसमें जीतने भी पोर्षन है या दिखाई देना कि सरा छोटा और पाच्वां से ऐसे ही लगेगा जैसे ही जैसे सवाल लगें उसी तरह से लगेगा तो यह आप लोगों का हमोर है प्यारे बच्चें और जैसे जैसे अगेंगे में प्रतिक इतने पद हैं यह साथा और नतीन पद यहां पर दोसा पांच दिया हुआ है तो पुछ राख कितने पद हैं कैसे लगेगा तो जो कुछ पुछ रहा है हम लोग मानेंगे सिरणी में यन पद हैं. तो क्या-क्या मालूम है? आला पद मालूम है. आपके यन बराबर बाबर से बन टू मालूम है। और आन मालूम है. हमको यन ग्यात करना है. तो दी कमान निकलने है, ए, टू माइनस, तो तेरे में से साथ जाएगा 6. है अब हम लोग फार्मुले लगाएंगे एन बरावर एक प्लस एन माइनस वन इंटू डी जिसका इसका माल मरग में तो सब पांच साथ एन माइनस वन येच्छ है साथ को ले जाए यह वाले को इस तरफ बाकिसब को एक तरफ इसको इधर लाएं तो दो सब पांच माइनस लोगों का हमोर एकड़म सेम ऐसे ही है अब इसके बाद से हम लोग लोग दिस्ट लगा रहे है के ऊड़ा है एक प्लम फेस्ट कुछ रहा है क्यों यह प्लम है की नहीं इसकाने का मतलब माईनस सेख्ट पचास इसमें आएगा की नहीं आएगा अर्फ 10 अन कमान निकलना है तो डी हमलों निकालनेंगे एक तरह बाकी साथ कि इं turamaya को लिए लेट साड मी म सब्सके नमें से 15ए만 माइनस निखालना है या इसलिए इस प्र LGBT नुद्स कर दोर यां प्री 10 173 यन बराबर 174 बटब झी आद रहीं निकालेंगे यहां से तर्च 2 वट 3 यह पदों के संख्या भिन्नातमक नहीं हो सकता है इसलिए यन का मान प्रस्णावनी के सेश प्रस्णोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे धैंक्स फैबनाइचे